Hello everyone, welcome back to my cooking channel. तो यहाँ पे आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ फालूदा की recipe. ये मिक्स फालूदा जो रेडीमेड पैकेट वाला होता है वो है, वो कैसे बनता है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। क्योंकि बहुत लोग पूछते हैं जो पैकेट वाला फालूदा आता है उसको हम कैसे यूज़ करें या कैसे बनाएं। इंस्ट्रक्शन तो वैसे रैपर पे लिखे होते हैं, लेकिन फिर भी मैं लेके आई थी तो मैंने सोचा चलो एक बार आप लोगों के साथ ये शेयर कर देते हैं, हो सकता है किसी को ज़रूरत हो तो उसके ये वीडियो उसके लिए हेल्पफुल हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने जो है भगोने में एक लीटर के करीब दूध को चढ़ाया हुआ है और उसको ना हम उबाल आने देंगे। मतलब जैसे प्रॉपर दूध खौलता है ना, बस वैसे हमें खौलाना है। तो एक लीटर दूध और एक ग्लास पानी के साथ यहाँ पे मैंने रख दिया है और दूध जो है उबाल आने लगा। ये वाला ग्लास जो दिखा रही हूँ, ये वाले ग्लास भर के मैंने इसमें पानी को ऐड किया था और बस उसे अच्छे से चला देंगे। और चलाते हुए हमें जो है जब दूध में उबाल आने लगेगा तब हमारा जो पैकेट वाला जो फालूदा है ना उसको हम इसमें मिक्स करेंगे। तो गैस की फ्लेम को थोड़ा सा धीमा कर दीजिए ताकि कोई लम्स ना बने। और आप एक विस्कर ले लीजिए, कुछ भी ले लीजिए, प्रॉपर डालते हुए साथ ही साथ आपको चलाते जाना है जैसा कि मैंने किया हुआ है। ये बहुत टेस्टी बनता है, बहुत यम्मी बनता है। और मैंने फ़र्स्ट टाइम इसे यूज़ किया है तो मेरा जो एक्सपीरियंस था इसके साथ वो बहुत ही अमेजिंग था। ये रक्षाबंधन के मैंने एक दिन पहले बनाया हुआ था। तो घर में जैसे भाई लोग आते हैं उन लोगों को आप कुछ इस तरीके से पीने के लिए दे सकते हैं। बहुत ही अच्छा डेज़र्ट है। और बस यहाँ पे देखिए मैं पाँच से सात मिनट प्रॉपर ऐसे ही चलाती रहूँगी। गैस की फ्लेम को मैंने स्लो कर रखा है ताकि कोई लम्स ना रहे और नीचे लगे नहीं। और उसके बाद जो है जब आपका फालूदा ये एकदम अच्छे से मिक्स हो जाए, आपको लगने लगे प्रॉपर मिक्स हो गया है, अब इसमें कोई लम्स नहीं आएंगे, तब आपको क्या करना है, इसे थोड़ा सा खौलने देना है। दूसरी साइड मैंने यहाँ पे लिया है कंडेंस मिल्क। देखिए कंडेंस मिल्क से टेस्ट तो बहुत अच्छा आता है। मैं फ़र्स्ट टाइम यूज़ करने जा रही हूँ तो मैं सुना है टेस्ट बहुत अच्छा आता है, लेकिन जब सच में जब हम लोगों ने खाया तो, तो सच में बहुत अच्छा टेस्ट था, एकदम क्रीमी टेक्सचर था। दूसरी साइड ये चिया सीड्स थे जो मैंने थोड़े से भिगो के रखे थे। ये उसके ऊपर से आप डालेंगे ना तो बहुत टेस्टी लगेंगे, बहुत ही अच्छे लगेंगे। तो चलिए चिया सीड भिगो देते हैं, ये दो तीन मिनट में ही भीग जाते हैं। दूसरी साइड फालूदा का जो हमें टेक्सचर चाहिए था, थिकनेस चाहिए थी, वो देख लेते हैं। तो अभी थोड़ा सा पतला है, हमें थोड़ा सा इसे और थिक करना है। जब तक कंडेंस मिल्क खोल लेते हैं तो इसमें हम आधे से भी कम का यूज़ करेंगे और आधा फिर मैं जो दूसरा वाला पैकेट है जब भी मैं बनाऊंगी तो उसमें यूज़ करूँगी, या फिर कल जो सिवैयाँ बनेंगी मैं उसमें यूज़ कर लूँगी।
और इसको डालने के बाद फिर आपको चीनी वगैरह कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये ऑलरेडी बहुत मीठा होता है और ये सच में मीठे के लिए ही डाला जाता है। चीनी की जगह पे आप इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही साथ आप इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स जैसे या तो आप मिक्सी में पीस लीजिए और या फिर ऐसे काट के भी आप डाल सकते हैं मनपसंद के ड्राई फ्रूट्स। और अगर आप कुछ नहीं भी डालना चाहते हैं तो भी ये ऐसे ही आप इसे पी सकते हैं। तो बस यहाँ पे देखिए हमारा जो है फालूदा अच्छे से मिक्स हो गया, कंडेंस मिल्क भी मिक्स हो गया। अभी मैंने क्या किया है, गैस की फ्लेम को कर दिया है बंद, क्योंकि इसे हमें करना है लगभग 10 से 15 मिनट तक ठंडा। ठंडा करने के बाद फिर हमें क्या करना है, इसे रखना है फ्रिज में। तो जब तक फालूदा ठंडा हो रहा है तब तक मैंने सिर्फ यहाँ पे सात आठ बादाम लिए थे, जिनका पाउडर बना के मैं इसमें मिक्स करने वाली हूँ। क्योंकि ऐसे साबुत जो है हमारे यहाँ ड्राई फ्रूट्स ये नहीं खाते, इनको दांत के नीचे जब आता है ना तो इनको बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है। तो मैं हमेशा खीर में हो या सिवई में हो या फिर इस तरीके का कोई डेज़र्ट हो तो मैं एकदम पाउडर करके फिर मैं यूज़ करती हूँ। तो अगर आपके यहाँ भी कोई नहीं खाता है तो आप इस तरीके से ड्राई फ्रूट्स को जो भी आपके मनपसंद के हों आप उन्हें जो है इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो बस यहाँ पे फालूदा हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है। इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं एक बोल में और फ़ूड रैप पॉलीथीन जो आती है उससे रैप करके ठंडा होने के बाद उसे रैप करके हम इसे रख देंगे फ्रिज में। डीप फ्रीजर नहीं करना है, सिर्फ फ्रिज में रखना है दस से बारह घंटे के लिए, ताकि ये एकदम चिल्ड हो जाए। तो चलिए अब इसको रखेंगे फ्रिज में और उसके बाद फिर हम आपसे मिलेंगे दस से बारह घंटे के बाद। सारी चीज़ों को हम अच्छे से निकाल लेते हैं। इसमें थोड़ी थोड़ी सी सिमैयाँ भी थी, ये सारी चीज़ें इसमें थी। तो चलिए इसको फ्रिज में रखेंगे, मिलेंगे 10 से 12 घंटे के बाद। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स 10 से 12 घंटे हो गए हैं और अभी रात का बज रहा है लगभग साढ़े दस और ये मैंने बनाया था सुबह। तो अब मैं इसको सर्व कर लूँगी। तो अभी मैं टेस्ट करूँगी इसको और ऊपर से मैं डालूँगी थोड़े से चिया सीड्स। तो ये आप लोग बताइएगा कि ये जो रेडीमेड फालूदा है, मुझे तो बड़ा अच्छा लगा कि ला के रख लो, जब भी आपके यहाँ कोई गेस्ट आ रहे हैं या आपका मन कुछ ऐसा मीठा खाने का, तो आप फटाक से बना के इसे खा सकते हैं। मुझे तो ये पर्सनली बहुत अच्छा लगा। आप लोगों को कैसा लगा ये आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको ये अच्छा लगा, आपको ये recipe पसंद आई तो प्लीज़ एक लाइक, एक शेयर और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट recipe के साथ। तब तक के लिए bye bye and happy Rakshabandhan in advance. Bye bye.